Hello friends, welcome back to my channel family and fun vlog. आज मैं आपके सामने चिकन बिरयानी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि मैं कैसे बना रही हूँ। ये मैंने वन के जी चिकन लिया है और मैंने वन के जी बासमती राइस भी लिया है। इसको मैंने वन आवर सोक करने के लिए रख दिया था। थ्री बिग ओनियन है जिसको मैं फ्राई करूंगी। ये कुछ सूखे मसाले हैं जिसमें स्याह ज़ीरा है, दालचीनी है, छोटी इलायची है, जायफल है, जावित्री है, दखनी मिर्च है, सौंफ है, दो कश्मीरी लाल मिर्च है और धनिया है। ये सब मैंने हाफ हाफ टी स्पून लिया है। इसको मैंने ड्राई रोस्ट करना है। हमें ड्राई रोस्ट करके इसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस के इसका पाउडर बना लेना है। ये गरम मसाला डालने से काफ़ी हमारी बिरयानी बहुत यम्मी और डिलीशियस बनेगी, काफ़ी खुशबूदार बनेगी। ये मैं ओनियन को फ्राई कर रही हूँ जो मैं बिरयानी में डालूंगी। हमारा ओनियन फ्राई हो रहा है। इधर इधर मैं चिकन को मैरिनेट करने की तैयारी कर रही हूँ। टू हंड्रेड ग्राम कर्ड डाला है, one tablespoon ginger paste, one teaspoon garlic paste, half teaspoon मैंने हल्दी पाउडर डाला है और one tablespoon Kashmiri red chilli powder. वो जो सूखे मसाले थे वो भी मैंने डाल दिया इसमें। मैंने वन टेबलस्पून केवड़ा वाटर डाला है इसमें। ये फ्राइड ओनियंस जो थे वो भी मैंने डाल दिए हैं, कुछ मैंने बचा के रखे हैं ऊपर की गार्निशिंग करने के लिए। अब मैं इसको सब मैरिनेट कर रही हूँ। चिकन को अच्छे से मैरिनेट करना है और लेमन जूस मैंने डाल दिया है, one lemon juice.
One tablespoon मैंने chicken masala भी डाला है।
ये फ्राइड ओनियन का जो ऑयल था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। थ्री टू फोर आवर्स मैं रख दूंगी मैरिनेशन के लिए। इधर मैं चावल बनाने की तैयारी कर रही हूँ। देखिए इसमें मैंने वन टेबलस्पून घी डाला है। ये कुछ सूखे मसाले हैं जिसमें तेजपात है, स्याह जीरा है, लौंग है, छोटी इलायची है, बड़ी इलायची है, काली मिर्च है। ये ड्राई रोस्ट हो गया हमारा मसाला। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। मैंने वन के जी राइस लिया है, दैट चार ग्लास है इस इसका मेज़रमेंट, तो मैंने आठ ग्लास पानी डाला है इसमें। अब मैं इसमें सॉल्ट डाल रही हूँ अकॉर्डिंग टू टेस्ट। अब इसमें जब बॉयल आ जाएगा तब मैं इसमें चावल डाल दूंगी। देखिए हमारा बॉयल आ चुका था तो मैंने इसमें चावल डाल दिया है।
इधर हमारा चिकन मैरिनेट हो चुका था तो मैंने इसे रख दिया है पकाने के लिए। ये कोरिएंडर और मिंट लीव्स हैं, कुछ ग्रीन चिलीज़ हैं जो भी मैं इसमें डाल दिया है मैंने। इससे फ्लेवर बहुत इन्हेंस होगा, काफ़ी अच्छी हमारी बिरयानी बनेगी। हमारा चिकन इधर बन रहा है। देखिए हमारा चिकन बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब कुछ इसके ग्रेवी जो है मैंने अलग छांट कर रख लिया है ताकि मैं जब लेयरिंग करूंगी बिरयानी की तो उसमें मैं डालूंगी। इधर सूखे मसाले हैं जो मैंने ग्राइंड किए थे, कुछ मैंने बचा लिए थे। फ्राइड ओनियंस है, इधर फूड कलर है जो मैंने बना के रख लिया है। देखिए हमारा राइस बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब अब मैं इसका लेयरिंग करूंगी बिरयानी की। पहले मैंने नीचे में चावल डाला है, फिर चिकन के पीसेस हैं वो मैं इसमें डाल रही हूँ और फिर फ्राइड ओनियंस मैंने डाला है, फिर मैं राइस डाल रही हूँ। इस तरह से मैं लेयरिंग कर रही हूँ बिरयानी की। फिर मैंने फूड कलर डाला, फिर चिकन पीसेस मैंने डाला है और फिर उसके जो मसाले थे ग्रेवी वो भी मैं डाल रही हूँ। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है बिरयानी का। फिर मैंने राइस डाला है। इसी तरह से मैं लेयरिंग करती जा रही हूँ। देखिए हमारा पूरा लेयरिंग कंप्लीट हो चुका। अब मैं इस पर फिर फ्राइड ओनियंस मैंने डाल दिया है ऊपर में। ये गरम मसाला पाउडर जो मैंने बनाया था ड्राई रोस्ट वाला वो भी मैंने डाला। इसका ग्रेवी जो था वो भी मैंने डाल दिया है। फूड कलर मैंने डाल दिया, घी मैंने डाल दिया है दो टेबल स्पून। अब मैं इसे दम करने के लिए लो फ्लेम पर फिफ्टीन मिनट्स के लिए रख दूंगी। आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स देखिए हमारी बिरयानी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। गर्मा गर्म यम्मी एंड डिलीशियस बिरयानी हमारी देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में। खाने का तो पूछिए ही मत, बहुत ही लजीज बनी है। अब मैं डिश आउट कर रही हूँ अपनी चिकन बिरयानी को।
हमारी चिकन बिरयानी देखिए रेडी हो चुकी है। काफ़ी yummy और डिलीशियस है ये। इस तरह से आप अपने फैमिली मेम्बर्स को बनाकर खिलाएं। मैंने इसे रायते और सैलेड के साथ सर्व किया है। आप इसे ईद में और भी किसी फेस्टिवल्स में, बर्थडे में, इसमें चाहें बनाएं, अपने फैमिली मेम्बर्स को खिलाएं, वो काफ़ी पसंद करेंगे। अगर आपको ये रेसिपी हमारी अच्छी लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, Subscribe करिए हमारे channel family and fun vlog. Till then take care, bye bye.